हेलो दोस्तों, आज मैं बना रही हूँ चना की भाजी, क्योंकि अभी सर्दी है तो चना की भाजी, मेथी की भाजी, पालक की भाजी, सभी भाजियाँ अच्छी लगती हैं। जितनी ज़्यादा आप भाजी खाओगे उतनी ही कम है। मैंने बनाने के लिए चना की भाजी ली है, उसे अच्छे से छांट बीन लिया है और छोटी छोटी तोड़ ली है, क्योंकि अभी बड़ी बड़ी थी ज़्यादा बाज़ार से लाई हुई भाजी। अब एक हाथ में हम भाजी लेंगे और एक हंसिया या फिर आप चाकू लें, एक कपड़ा बिछा लें या फिर आप पेपर बिछा लें और उसमें भाजी एक हाथ लगा करके इसे काटते जाएँ। जितनी ज़्यादा आपसे बारीक भाजी काटते बने उतनी ज़्यादा बारीक काट लें, क्योंकि चना की भाजी जितनी ज़्यादा अच्छे से कटती है उतनी ज़्यादा देखने में अच्छी लगती है और वो पकने के बाद भी अच्छी लगती है देखने में। चना की भाजी को मैं पहले काट करके पूरी भाजी रख लूँगी और जो भी डंठल उसके बड़े होंगे तो उसे तोड़ लेंगी या फिर अलग कर लेंगे। जब भाजी मेरी पूरी कट जाएगी उसके बाद इसे एक बर्तन में रख लेंगे निकाल करके। आज हम कुकर में बना रहे हैं चना की भाजी, जिसके लिए मैंने दो बड़े गिलास पानी डाला है कुकर में। अब इसमें डालेंगे नमक। मूंग की दाल से हम चना की भाजी बना रहे हैं। आप चाहें तो उड़द की दाल से भी ये भाजी बहुत ज़्यादा अच्छी बनती है। एक चम्मच तेल डालेंगे और जो कुकर का ढक्कन है उसकी सीटी लगा करके इसे पकाएँगे। जब तक पकाएँगे जब तक दाल थोड़ी सी गल ना जाए, क्योंकि सीटी लगा देंगे तो दाल ज़्यादा गल जाएगी। और एक हमने सीक्रेट चीज़ डाला है भाजी में, दो चम्मच गेहूँ का आटा। जिस आटा से हम रोटी बनाते हैं वही आटा डाला है, क्योंकि जब मम्मी दादी लोग भाजी बनाती हैं उनसे पानी क्यों नहीं अलग होता, वो लोग भाजी में एक दो चम्मच गेहूँ का आटा डाल देती हैं। देखो दाल हमारी गल गई है, हमें ज़्यादा नहीं पकाना है दाल को, नहीं वो भाजी में बिल्कुल मिक्स हो जाएगी। अब इसमें डाल देंगे भाजी जो आटा में मिक्स करके रखी है। दो चम्मच हमने गेहूँ का आटा डाला था। इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसे सात आठ मिनट तक पकाएँगे और बीच बीच में चलाते रहेंगे, क्योंकि भाजी को अब ढकना नहीं है हमें, और इसे बीच बीच में चलाना भी है। मैंने लिया है लहसुन, अदरक, हरी मिर्ची, इसे हम ग्रेटर में ग्रेट कर लेंगे, थोड़ा दरदरा मोटा सा। इसे हम भाजी में डालेंगे, इससे भाजी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और भाजी को बीच बीच में चलाते ही रहेंगे चम्मच से। देखो भाजी से बिल्कुल पानी अलग नहीं हो रहा है। अब इसमें डाल देंगे जो हमने अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची को रखा था पीस करके। अब धनिया पत्ती डालेंगे, इसे मिक्स करेंगे। इसे एक दो मिनट पकाएँगे, अब ज़्यादा देर नहीं पकाएँगे, नहीं भाजी का कलर चेंज हो जाएगा, इसलिए भाजी को चार पाँच मिनट ही पकाएँ और बीच बीच में चलाते रहें, गैस को तेज़ करके ही पकाएँ। अब देखो भाजी से पानी बिल्कुल अलग नहीं हो रहा है। भाजी के साथ परोसने के लिए मैंने रोटी बनाई है जो पानी लगा करके बनाई है। ये रोटी पानी लगा करके भाजी के साथ में बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है और क्रिस्पी भी रहती है। चना की भाजी के साथ में थोड़ी मोटी रोटी अच्छी लगती है। इसे हम पानी लगा करके बना लेंगे।
तवा में डाल देंगे और दूसरी रोटी सेंक लेंगे जो पहले बना करके रखी थी। गाँव में तो जब चूल्हा से बनाओ भाजी रोटी तो बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है सर्दियों में। अब इसे हम परोस देंगे और कमेंट करके ज़रूर बताना कि मेरा वीडियो आपको कैसा लगा। अगर अभी तक मेरा चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको मेरी चना की भाजी कैसी लगी और आप लोग कैसे बनाते हैं। रोटी में घी लगा देंगे और इसे सलाद या अचार के साथ परोसेंगे और इसे गर्मा गर्म एंजॉय कीजिए। देखो हमारी भाजी से पानी है जो बिल्कुल अलग नहीं हो रहा है। दो चम्मच गेहूँ का आटा डाल करके अगर आप ऐसी भाजी बनाओगे तो आपकी भाजी ऐसी ही बनेगी। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।